Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके से कान्हा जी की ड्रेस। इस ड्रेस में हमने अस्तर, लेस, बुकरम कुछ भी यूज़ नहीं किया है। और ये देखिए हमारे कान्हा जी की ड्रेस का लुक कितना प्यारा आ रहा है। ये सात नंबर कान्हा जी को मैंने आपको यहाँ पे पहना के दिखाया हुआ है। सेम ड्रेस आप छः नंबर के कान्हा जी को भी पहना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए मैंने ड्रेस बनाने के लिए इस तरीके का फैब्रिक यूज़ किया हुआ है। इस पर काफ़ी अच्छी सी एम्ब्रॉयडरी हो रही है। हैवी वर्क वाला हमारा ये कान्हा जी के लिए ड्रेस के लिए मैंने कपड़ा लिया है। लंबाई इसकी देखिए हमने आठ इंच की ली है और चौड़ाई हमने यहाँ पे चार इंच की ली है। अब सबसे पहले देखिए जो हमारी दोनों चौड़ाई है उसकी किनारे को हमें टिश्यू रिबन से गोल्डन कलर का लेके इस तरीके से हमें दोनों साइड की किनारे को लॉक करना है। दोनों साइड से हमारा अच्छे से कपड़े को कवर कर लेगा ये और किनारे इस तरीके से हमें लॉक कर देनी है। सीधी सीधी इसको सिलाई करनी है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी साइड की भी किनारे को लॉक कर देना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इतना कर लिया है काम। अब हमें देखिए क्या करना है, दोनों साइड हमारी यहाँ से लॉक हो गई हैं। अब हमें यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड से आप इस तरीके से थोड़ा सा फोल्ड करेंगे, जैसे हम ड्रेस में नेफा बनाते हैं सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पे डोरी लगाते हुए नेफा बनाना है। तो थोड़ा सा हम कपड़े को एक बार फोल्ड करेंगे और एक बार और अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से सिलाई लगाएंगे कि हमारी डोरी बिल्कुल भी यहाँ पे स्टिच ना हो, नहीं तो हमें ड्रेस बनाने में प्रॉब्लम होगी। तो डोरी बिल्कुल अच्छे से मूव होनी चाहिए, इतना आप अच्छे से यहाँ पे मार्जिन लेके नेफा बना सकते हैं। इतनी हमने कपड़े की चौड़ाई ली हुई है। तो इस तरीके से हमें सिंपली यहाँ पे नेफा बना देना है और ये डोरी जितनी भी आपको लंबी चाहिए हो आप उस हिसाब से कट कर लीजिए। अब हमने देखिए यहाँ पे इतना ये जो पीस है हमने पूरा तैयार कर लिया। इसके बाद मैंने दो नेट के कपड़े लिए हैं, दो टुकड़े लिए हैं और अर्ज जितना भी होता है हमारा नेट के फैब्रिक का पूरा लिया है मैंने, जितनी हमें ज़रूरत होगी हम उतना यूज़ करेंगे। चौड़ाई मैंने यहाँ पे छः इंच की ली है। मैं आपको लंबाई भी एक बार नाप के दिखा देती हूँ। मैंने आपको पहले भी बताया कि अस्तर के जो फैब्रिक का अर्ज होता है पैंतालीस से लेके छियालीस या सैंतालीस इंच तक होता ही है। देखिए इसमें छियालीस इंच आ रहा है तो मैंने यहाँ पे दो पीस कट करके ले लिए हैं। अब हमें देखिए कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है एक बार और फोल्ड करके बस हमें एक पैर की यहाँ पे सीधे सीधे से पट्टी पे सिलाई लगा देनी है। बिल्कुल सीधी सीधी पट्टी से हम कान्हा जी की ड्रेस आज बना रहे हैं। देखिए ये हमने बिल्कुल सीधा सीधा इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। सेम इसी तरीके से दूसरी वाली पट्टी को भी हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है, क्योंकि हमें फोल्ड वाले कपड़े को ही यूज़ करना है यहाँ पे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इतना काम कर लिया है। अब हम देखिए किनारे को सबसे पहले थोड़ा सा इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे और छोटी छोटी सी आधे आधे इंच की लगभग यहाँ पे हमें प्लीट्स लगानी है। हल्का हल्का एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए लेंगे, बहुत ज़्यादा हमें एक के ऊपर एक प्लीट्स को नहीं चढ़ाना है। सिर्फ हमें सिंपली इस तरीके से देखिए छोटी छोटी सी प्लीट्स लगानी है, बहुत ज़्यादा चौड़ी चौड़ी प्लीट्स नहीं लगाएंगे, हल्की हल्की सी प्लीट्स हमें फ्रिल बनानी है इससे। तो इस तरीके से हमें चलिए फ्रिल बनानी है, हम जल्दी जल्दी से हम यहाँ पे फ्रिल बना लेते हैं। अभी मैंने एक ही पट्टी पे देखिए यहाँ पे प्लीट्स लगा रही हूँ। जब हमारा एक कपड़े की पट्टी ख़त्म हो जाएगी तो हम सेम उसी तरीके से दूसरी पट्टी को भी एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए यहाँ पे प्लीट लगा लेंगे। अब एक बार आप यहाँ पे मेज़रमेंट कर लेते हैं, हमें इस पट्टी के बराबर यहाँ पे फ्रिल चाहिए। तो इतना हमारी फ्रिल की जो हमने बनाई है वो आ गई है। तो एक्स्ट्रा हमने कपड़े को यहाँ से कट करके निकाल दिया है। लगभग डेढ़ पट्टी हमारी यहाँ पे लग गई है। अब इतना करने के बाद सबसे पहले देखिए हम नीचे जो किनारी है हमारी, एक साइड से हमने डोरी लगाई है, दूसरी साइड पे हमें किनारी को इस तरीके से थोड़ा थोड़ा अंदर फोल्ड करते हुए सीधे सीधे स्टिच कर देना। स्टिच करने के बाद अब हमारी जो हमने यहाँ पे फ्रिल बनाई हुई है उसकी फ्रिल की हल्की सी किनारी को इस तरीके से मोड़ना है। और ये देखिए ड्रेस बनाना बहुत ईजी है फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप बड़े आराम से इस ड्रेस को बना सकते हैं और लुक बहुत खूबसूरत आएगा। अब ये देखिए हमें फ्रिल इस तरीके से रखनी है कपड़े के ऊपर, फ्रिल हमारी नीचे जाएगी और ये देखिए इस तरीके से ऊपर हमें ये कपड़ा रखते हुए यहाँ पे सीधे सीधे बस स्टिच कर देना है। ये देखिए हमारा इस तरीके से सिंपली हमें यहाँ पे स्टिच करना है। फ्रिल के ऊपर कपड़े को रखते हुए जाएंगे और स्टिच करते हुए जाएंगे। देखिए हमारी यहाँ पे ड्रेस बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। मैंने थोड़ा सा वीडियो जूम किया हुआ था। ये देखिए हमारा इस तरीके से फ्रिल वाली ड्रेस यहाँ पे बन के तैयार हो गई है। अब इसके बाद हमें देखिए बनानी है चोली। चोली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो पीस कट किए हुए हैं। लंबाई मैंने इनकी सात इंच की ली है और ये देखिए हमने इसकी जो चौड़ाई है सवा इंच की मैंने रख ली है। बहुत ज़्यादा चौड़ी पट्टी नहीं ली है। अगर आपको चौड़ी पट्टी, अगर चौड़ी चोली वाली बनाते हो ड्रेस तो आप डेढ़ इंच की पट्टी ले सकते हैं। इतना करने के बाद देखिए हमें दोनों पट्टियों की किनारी को टिश्यू रिबन लेके गोल्डन कलर के दोनों साइड से इस तरीके से लॉक कर लेना है। तो देखिए हमें बहुत आसान तरीके से आपको ड्रेस बनाना बताया हुआ है। आप मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा और चैनल को भी फ्रेंड्स सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे कि आपको मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऐसी यूज़फुल आपको वीडियो मेरे चैनल पर मिलती रहती है। अब देखिए हमारी दोनों पट्टी यहाँ पे बनके तैयार हो गई हैं। एक्स्ट्रा धागे हमें साथ के साथ कट करने हैं। इतना करने के बाद हमें दोनों पट्टी थोड़ा सा तिरछा करते हुए एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए एक सवा इंच तक हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है। एक बार हमने स्टिच किया, अब एक बार हम सिलाई को वापस ले जाएंगे तो हमारी यहाँ पे डबल स्टिच हो जाएगी। हमारा कपड़ा अच्छे से यहाँ पे मजबूती से सिल जाएगा। अब ये देखिए हमें और बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको ड्रेस बनाना बता रही हूँ फ्रेंड्स। जहाँ से हमने नेफे की सिलाई लगाई है वहीं पे हमें सेंटर पॉइंट पे रखनी है। आप चाहें तो ये जो हमारे लाल कपड़े की जो हमारी पट्टी हमने नेफा बनाया हुआ है सेंटर पे आप निशान लगा सकते हैं। और इतना करने के बाद हमें सिंपली इस तरीके से यहाँ से सिलाई लगा देनी है। तो हमारी देखिए यहाँ पर ड्रेस बनके तैयार हो गई है। कितना ब्यूटीफुल सा हमारी कान्हा जी की ड्रेस का लुक आ गया।
तो ये हमारी आज की ड्रेस है और बनाना भी देखिए बहुत ईजी है, हमने कोई भी एक्स्ट्रा मटेरियल वगैरह यूज़ नहीं किया इसमें। चलिए कान्हा जी को हम यहाँ पे पहना के दिखा देते हैं। थोड़ा शोर ज़्यादा है फ्रेंड्स, उसके लिए आप इग्नोर करना। ये देखिए सात Number के कान्हा जी हैं। सबसे पहले हम इस तरीके से चोली कान्हा जी को पहना देंगे और ये जो घेर है हमारा बहुत ही आसान तरीके से बैक साइड में चला जाएगा। इसकी ड्रेस की कमर की फिटिंग अलग आएगी और नीचे नीचे फ्रील आएगी। बहुत सुंदर लुक आता है कान्हा जी की ड्रेस का। मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा ही दिया है कान्हा जी की ड्रेस का फाइनल लुक। तो देखिए इसे बनाना भी बहुत ईजी है, पहनाना भी बहुत ईजी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल की कोई भी ड्रेस आपको परचेज़ करनी है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं। ये हो गई देखिए हमारे कान्हा जी की ड्रेस। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे ही किसी नई वीडियो में फिर मिलूँगी आपसे, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।